हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Be Experty पर। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं trigonometric ratios of some specific angles, right. तो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम आज का जो सेशन है वो शुरू करते हैं, ठीक है। तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो तो आपको पता होता है क्या होता है ट्रिग्नोमेट्रिक ratios, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिक ratios क्या होता है, एंगल्स और साइड के जो बीच का रिलेशन होता है उसी को तो हम ट्रिग्नोमेट्रिक ratios बोलते हैं। ये हम सारा चीज कवर कर चुके हैं इंट्रोडक्शन पार्ट में जब हम ट्रिग्नोमेट्रिक शुरू किए थे, राइट। यदि आप नहीं पढ़े हैं तो आई बटन का टैप आएगा, उस पर आप क्लिक करके इंट्रोडक्शन पार्ट दे सक-, देख सकते हैं, हम सारा चीज बताए हुए हैं, ठीक है। तो trigonometric ratios of specific angles, trigonometric ratio जो पता चल रहा है क्या होता है, ठीक है। तो स्पेसिफिक एंगल्स की क्यों बात कर रहा है, स्पेसिफिक एंगल्स की बात इसलिए कर रहा है क्योंकि आप लोग को सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो पढ़ा जाएगा किस किस एंगल्स के लिए, वो एंगल्स होगा zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree and ninety degree के लिए आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। मतलब आपका जो स्टैंडर्ड है, आपका जो सिलेबस है, उस सिलेबस के अनुसार आपको सिर्फ और सिर्फ zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree यानी सम स्पेशल एंगल्स के लिए ही पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए trigonometric ratio of specific angles लिखे हुए हैं, ठीक है। तो विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम जो चलिए आज का जो पार्ट है वो हम शुरू करते हैं। जैसे कि एंगल्स हमने एक टेबल बनाए हुए हैं, ठीक है, टेबल बनाए हुए हैं जिसमें कि हमने क्या कर दिया, पहले एंगल्स लिख दिए। एंगल्स क्या क्या हो सकता है, स्पेसिफिक एंगल्स जीरो डिग्री हो सकता है, थर्टी डिग्री हो सकता है, फोर्टी फाइव डिग्री हो सकता है, सिक्सटी डिग्री हो सकता है, नाइन्टी डिग्री हो सकता है, ठीक है। और आपको sine A, cos A, tan A, cos A, cosec A, sec A, cot A का वैल्यू निकालना पड़ेगा, ठीक है। मतलब साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या होगा, साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू क्या होगा, साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू क्या होगा, साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू क्या होगा, साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू क्या होगा। इसी तरह अन्य जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है यानी cos, tan, cosec, sec, cot A सब के लिए होगा, ठीक है। तो हम जानते हैं कि कैसे हम इसको, सबसे पहले तो हम इसका हम टेबल को फो-, भर देते हैं, ठीक है। फिर आप हम बताएंगे आपको कि इसको कैसे याद करना है, ठीक है। मतलब ट्रिक में इसको कैसे याद करना है, हम सारे चीज़ डील करेंगे वन बाय वन करके, ठीक है। तो हमको तो ट-, इसका याद है सारा चीज़, तो आपको लेकिन कुछ याद नहीं होगा, बट हम इस टेबल को भर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद आपको हम बताएंगे कि इसको याद कैसे रखना है, ठीक है। तो साइन जीरो का जो वैल्यू होता है ना, साइन जीरो का जो वैल्यू होता है, साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है। साइन जीरो डिग्री का वैल्यू जो होता है, साइन ए मतलब ए एंगल है, ठीक है, एंगल ए है तो एंगल ए की जगह जीरो दे दी, साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है। साइन थर्टी का जो वैल्यू होता है वन बाई टू होता है, ठीक है।
और साइन 45 डिग्री का जो वैल्यू होता है वन बाय रूट टू होता है, और साइन 60 का जो वैल्यू होता है रूट थ्री बाय टू होता है, साइन 90 का वैल्यू वन होता है। भैया सब कुछ आपको बताएंगे कैसे ये मेमोरी करना है, मेमोराइज करना है, ठीक है, और कैसे आप chutki पे, आपके हाथ के उंगली पे कैसे आप इसको आ, मतलब मेमोराइज कर सकते हैं, सारा चीज आपको बताएंगे, ठीक है। तो पेशेंस रख के पूरा लेक्चर को देखो, स्किप मत करना कहीं भी, क्योंकि ये जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम बोल रहे हैं भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो शुरू से अंत तक पूरा देखना, ठीक है। तो साइन ए मतलब साइन जीरो का वैल्यू जीरो हो गया, साइन वन बाई टू का, सन, साइन थर्टी का जो वैल्यू हो गया वो वन बाई टू हो गया, साइन फोर्टी फाइव डिग्री का value one by root two हो गया, साइन सिक्सटी का value root three by two हो गया, साइन नाइन्टी का जो वैल्यू हो गया वन हो गया, ठीक है। और साइन का जो उल्टा होता है, उल्टा कहने का मतलब जैसे साइन इधर से हम चल रहे हैं, कहने का मतलब हम इधर से चल रहे हैं तो ये साइन का वैल्यू, जैसे साइन जीरो का वैल्यू जीरो हो गया, ठीक है, तो कॉस के लिए साइन का जस्ट उल्टा हम चलेंगे तो कॉस जीरो का वैल्यू वन हो जाएगा, ठीक है, मतलब कॉस के लिए इधर से चलेंगे, ठीक है। तो जो साइन का जो लास्ट वैल्यू, साइन का जो लास्ट वैल्यू मीन्स वन जो है वो कॉस के लिए क्या हो जाएगा, इनिशियल वैल्यू हो जाएगा। दैट मीन्स साइन का जो 90 डिग्री का जो वैल्यू है जस्ट वो कॉस का जीरो डिग्री का वैल्यू हो जाएगा, ठीक है। मीन्स साइन जब इधर से चल रहा है तो कॉस जस्ट इसका उल्टा चलेगा और सेम वैल्यू, सेम वैल्यू जो होगा, ठीक है। तो जैसे साइन 90 का यदि वैल्यू वन हुआ तो कॉस जीरो का वैल्यू वन होगा, ठीक है। जस्ट इसको पलट दो तो ये हो जाएगा कितना, root three by two, okay, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन बाय रूट टू, ठीक है। अब इधर से हम चल रहे हैं, ठीक है, समझ पा रहे हो कि नहीं। देखो हमने क्या किया, साइन के लिए इधर से चलेंगे, ठीक है, साइन के लिए इधर से चले तो zero one by two, one by root two, root three by two, one हो गया, ठीक है। अब कॉस के लिए, कॉस के लिए क्या होगा, जस्ट इसका उल्टा वैल्यू यहाँ से शुरू कर देंगे। साइन का जो उल्टा वैल्यू है, उल्टा वैल्यू करने के बाद one, one root three by two, one by root two, one by two, zero, अब इधर से शुरू कर देंगे, ठीक है। तो ये वन हो गया, रूट थ्री बाई टू हो गया, वन बाई रूट टू हो गया, और यहाँ अब क्या होगा बताओ, यहाँ पे वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है, और ये जीरो हो जाएगा, ओके। तो साइन ए कॉस में आपको साइन का वैल्यू, वैल्यू पता है ना, तो कॉस का वैल्यू आप तुरंत निकाल पाओगे। यदि साइन और कॉस का वैल्यू आ गया तो आपको टेन का वैल्यू पता चल जाएगा। कैसे, क्योंकि आपको हम बता चुके हैं, जब हम इंट्रोडक्शन पार्ट किए थे तो आपको हम बताए थे कि जब आइडेंटिटीज हम बताए थे, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज बताए थे, तो उसमें बताए थे कि tan, tan A is equal to क्या होता है, sine A upon cos A होता है, sine A upon cos A होता है। Tan A is equal to क्या होता है, sine A upon cos A होता है। तो क्या करेंगे, टेन ए, टेन ए मतलब टेन जीरो का यदि वैल्यू निकालना होगा तो क्या करेंगे, जीरो अपॉन वन।
जीरो अपॉन वन, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ टेन थर्टी का यदि वैल्यू निकालना क्या करना पड़ेगा, sine thirty upon cos thirty. Tan thirty का यदि वैल्यू निकालना होगा तो क्या करेंगे, टेन थर्टी का value this is equal to sine thirty upon cos thirty. Okay, तो साइन थर्टी का वैल्यू कितना पता है भैया, साइन थर्टी का जो वैल्यू वन बाई टू पता है, तो यहाँ पे वन बाई टू पुट कर दिए, अपॉन क्या हो जाएगा, कॉस थर्टी की वैल्यू कितना है, रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा भैया, ये हो जाएगा आपके पास वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ पे ये हो जाएगा वन बाई रूट थ्री। ओके, तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री और कॉस फोर्टी फाइव डिग्री दोनों का सेम वैल्यू होता है, तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा one by root two upon one by root two, तो दोनों सेम चीज है तो कट के वन हो जाएगा, ठीक है। तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू क्या हो गया, वन हो गया, ठीक है। अब टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, sine sixty upon cos sixty करना पड़ेगा, ठीक है। Means root three upon two upon one by two, root three upon two upon one by root two, one by two, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, रूट थ्री हो जाएगा। ओके, इसी तरह टेन नाइन्टी का वैल्यू निकालना है तो क्या करेंगे, टेन नाइन्टी का वैल्यू क्या होगा, टेन नाइन्टी का वैल्यू वन अपॉन जीरो होगा, मतलब sine ninety upon cos ninety, तो साइन नाइन्टी का वैल्यू वन है और कॉस नाइन्टी का वैल्यू जीरो है, तो वन अपॉन जीरो, तो वन अपॉन जीरो क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। आपको हम बताए थे क्या, आपको हम ये बताए थे कि समथिंग अपॉन जीरो होगा तो क्या होगा, समथिंग अपॉन जीरो होगा तो समथिंग अपॉन जीरो होगा तो ये होगा इन्फिनिटी, ठीक है, मीन्स अनडिफाइंड होगा, ठीक है। जीरो अपॉन समथिंग होगा, जीरो अपॉन समथिंग होगा तो ये जीरो होगा। ओके, तो यहाँ क्या है, समथिंग मीन्स वन अपॉन जीरो है, तो ये क्या होगा, इन्फिनिटी होगा, दैट मीन्स अनडिफाइंड होगा, राइट। तो आपके पास साइन का वैल्यू आ गया, कॉस का वैल्यू आ गया, टेन का वैल्यू आ गया। भैया आपको हम बताए थे क्या, साइन का जस्ट उल्टा कॉसेक होता है, कॉसेक कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है, टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट होता है। बस आपको तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यदि पता होगा तो बाकी का ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आप खुद ब खुद निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं भैया। साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक होता है। तो उल्टा कहने का मतलब क्या, रेसिप्रोकल। साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक, कॉसेक होता है, ठीक है, कॉस का रेसिप्रोकल सेक होता है और टेन का रेसिप्रोकल कॉट होता है, राइट। तो साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक होता है तो ये क्या होगा, साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है तो कॉसेक जीरो का वैल्यू क्या होगा, वन अपॉन जीरो हो जाएगा। वन अपॉन जीरो क्या होगा भैया, अभी बताए थे समथिंग अपॉन जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, तो ये हो जाएगा इन्फिनिटी, राइट। और, और कॉसेक थर्टी का जो वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉसेक थर्टी की वैल्यू वन बाई टू है तो उसका reciprocal means one upon one by two, that means ये टू हो जाएगा।
ओके, इसी तरह हमको कॉसेक 45 डिग्री का वैल्यू निकालना है तो साइन 45 डिग्री का क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा, तो ये हो जाएगा आपके पास one upon one by root two, तो ये रूट टू हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह कॉसेक 60 का वैल्यू निकालना है तो ये क्या होगा, साइन 60 का रेसिप्रोकल होगा, मीन्स ये कि ये हो जाएगा one upon root three upon two, तो मीन्स ये हो जाएगा टू अपॉन रूट थ्री। समझ पा रहे हो कि नहीं, ठीक है, ठीक है। तो इसी तरह कॉसेक 90 का यदि वैल्यू निकालना है तो क्या होगा, साइन 90 का रेसिप्रोकल होगा। साइन 90 का वैल्यू भैया आपके पास 1 है तो कॉसेक, कॉसेक 90 का वैल्यू क्या होगा, one upon one, that means 1 होगा। ओके, तो कॉसेक ए का वैल्यू भैया आपको पता चल गया। इसी तरह कॉस का वैल्यू पता है तो आपको सेक का वैल्यू पता हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कॉस का क्या होता है, रेसिप्रोकल सेक होता है, तो कॉस 0 का जो वैल्यू है 1 है, तो सेक ए का जो वैल्यू हो जाएगा मीन सेक 0 का जो वैल्यू हो जाएगा 1 बाय 1, that means 1 हो जाएगा। ओके, इसी तरह सेक 30 का यदि वैल्यू निकालना है तो सेक 30 का वैल्यू मीन्स कॉस 30 का रेसिप्रोकल होगा, means 1 upon root three by two. Okay, तो ये हो जाएगा two upon root three, right. इसी तरह हमको यदि सेक 45 डिग्री का वैल्यू निकालना है तो ये कॉस 45 डिग्री का रेसिप्रोकल होगा, means 1 upon one by root two, that means ये रूट टू होगा। ओके, इसी तरह हमको यदि सेक 60 का वैल्यू निकालना है तो ये हो जाएगा कॉस 60 का रेसिप्रोकल, ये हो जाएगा 2। ओके, इसी तरह हमको सेक, सेक किसका निकालना है, 90 डिग्री का वैल्यू निकालना है, तो ये क्या होगा, क्या होगा, कॉस 90 का क्या होगा, रेसिप्रोकल होगा। रेसिप्रोकल कहने का मतलब कॉस 90 का वैल्यू 0 है तो उसका रेसिप्रोकल 1 बाय जीरो हो जाएगा, तो दिस इज इन्फिनिटी, राइट। तो आपके पास सेक का वैल्यू आ गया, ठीक है। अब कॉट का बारी है, कॉट का बारी है तो कॉट का बारी कैसे होगा, टेन का क्या होता है, ये रेसिप्रोकल होता है, तो टेन जीरो का वैल्यू कितना होता है भैया, 0 होता है, तो कॉट ए का जो वैल्यू हो जाएगा टेन जीरो का क्या होगा, रेसिप्रोकल हो-, होगा, तो ये होगा कितना भैया, ये हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा आपके पास 0 का रेसिप्रोकल मीन्स ये 1 बाय जीरो, that means ये इन्फिनिटी। ओके, इस तरह हमको कॉट 30 का वैल्यू निकालना है तो ये टेन थर्टी का जो वैल्यू होता है उसका रेसिप्रोकल होगा, that means 1 upon one by root three, that means ये हो जाएगा रूट थ्री। ओके, इसी तरह हमको कॉट 45 डिग्री का वैल्यू निकालना है तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू 1 होता है, तो 1 अपॉन 1 मीन्स 1 का रेसिप्रोकल 1 ही होगा, ठीक है। इसी तरह हमको कॉट 60 का वैल्यू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टेन सिक्सटी का रेसिप्रोकल, टेन सिक्सटी का वैल्यू भैया आपको पता है रूट थ्री होता है, तो ये हो जाएगा 1 बाय रूट थ्री। ओके, इसी तरह आपको भैया कॉट 90 का वैल्यू निकालना है तो कॉट 90 का क्या होगा, टेन नाइन्टी का रेसिप्रोकल होगा, टेन नाइन्टी का जो वैल्यू है वो क्या है, इन्फिनिटी है, तो 1 अपॉन इन्फिनिटी क्या होगा भैया, ये होगा भैया 0।
वन अपॉन इन्फिनिटी क्या होगा, मीन्स वन अपॉन यानी समथिंग अपॉन बहुत बड़ा नंबर, समथिंग अपॉन बहुत बड़ा नंबर, बहुत बड़ा नंबर, बहुत बड़ा नंबर, ओके, बहुत बड़ा नंबर कहने का मतलब इन्फिनिटी, तो ये टेंड्स टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। मतलब एक छोटा सा पार्ट, मतलब छोटका पार्ट है, ठीक है, उसमें बहुत बड़ा से तुम डिवाइड कर रहा है तो क्या होगा, वो जीरो की तरफ जाएगा, मीन्स वो जीरो होगा, बहुत निग्लिजिबल होगा, ठीक है। मेरी कहने का मतलब समझ पा रहे हो कि नहीं? वन अपॉन इन्फिनिटी मतलब वन तो इन्फिनिटी की तुलना में बहुत ही छोटा है ना, तो वन अपॉन इन्फिनिटी या समथिंग अपॉन बहुत बड़ा number is equal to zero, right. तो हमने सारे टेबल जो था उसको भर दिए, बट आपको ये कैसे याद करना है, ठीक है, उसके बारे में हम अभी बात करेंगे, ठीक है। बट आपको ये सारा चीज़ याद करना पड़ेगा भैया, तभी आपका क्वेश्चन बनेगा। और हम बोल रहे हैं ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत ही इंपॉर्टेंट। यदि आप इसको मेमोरी, आपका मेमोराइज भी जल्दी हो जाएगा, ठीक है, इसमें कोई तकलीफ की बात नहीं। आपको साइन का वैल्यू पता चल गया तो आप कॉस का वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि कॉस जस्ट उसका उल्टा होता है, ठीक है। मतलब साइन जो है जस्ट उसका उल्टा चलेंगे तो कॉस का वैल्यू आ जाएगा। टेन का वैल्यू क्या होगा, साइन का वैल्यू पता है, कॉस का वैल्यू पता है, उसका रेशियो ले लो तो आपको टेन का वैल्यू पता चल गया। तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पता चल गया तो बाकी के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो तो आसानी से निकाल सकेंगे, क्योंकि, क्योंकि साइन का उल्टा क्या होता है, साइन उल्टा कहने का मतलब रेसिप्रोकल कॉसेक होता है, कॉस का रेसिप्रोकल सेक होता है, और टेन का उल्टा, मतलब उल्टा कहने का मतलब रेसिप्रोकल कॉट होता है, राइट। तो इस तरह से आप सारे वैल्यू को निकाल सकते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, जो भी specific angles means zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree, इस सब के लिए आसानी से वैल्यूज को आप याद रख सकते हैं, ठीक है। आइए हम अब बात करते हैं ट्रिक के बारे में, मतलब आप ट्रिक की मदद से इसको कैसे मेमोरी में रख सकते हैं। ओके, आइए हम ट्रिक की बात करते हैं। तो ट्रिक की जब हम बात करें तो ट्रिक में आपके पास जस्ट मैंने एक हैंड बना दिया, ठीक है, मैं एक हैंड बना दिया है, ठीक है, आपके पास हैंड है, हैंड को क्या करेंगे अब हम देखते हैं हैंड की मदद से हम कैसे इन ट्रिग्नोमेट्रिक ratios को याद करेंगे, ठीक है। तो जो फर्स्ट फिंगर है उसको हम जीरो डिग्री देते हैं, जो फर्स्ट फिंगर है उसको हम जीरो डिग्री देते हैं, ठीक है। हम कलर चेंज कर लेते हैं ताकि मजा आए देखने में आपको भी, ठीक है। हमने कलर चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये कलर हमने ये इसको हम जीरो डिग्री दे दिए, ठीक है, और इसको हम दे दिए थर्टी डिग्री, ओके, इसको हम दे दिए फोर्टी फाइव डिग्री, ओके, और इस, इसको हम सिक्सटी डिग्री दे दिए और इसको हम नाइन्टी डिग्री दे दिए, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है भैया, हम ट्रिक की बात कर रहे हैं, हैंड की मदद से हम कैसे ट्रिग्नोमेट्रिक ratios को याद करेंगे उसकी हम बात कर रहे हैं। तो बड़ी ध्यान से देखो, वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत करना, पूरा देखो, ठीक है, हर बात समझ आएगी। तो जीरो डिग्री फर्स्ट फिंगर को दे दिए, सेकंड को thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree, इस तरह से दे दिए। अब इसको हम नंबरिंग करते हैं, नंबरिंग हम इसका कलर चेंज कर देते हैं नंबरिंग के लिए, इसको हम नंबर वन दे देते हैं, इसको नंबर टू दे देते हैं, इसको नंबर थ्री दे देते हैं, इसको नंबर।
फोर दे देते हैं, सॉरी इसको जो हम दे देते हैं, ठीक है, तो इसको हम जीरो दे देते हैं नंबर, क्या देते हैं, जीरो नंबर दे देते हैं, और इसको नंबर वन दे देते हैं, इसको नंबर टू दे देते हैं, इसको नंबर थ्री दे देते हैं, इसको नंबर फोर देते हैं। क्या कि सबसे पहले जो फर्स्ट फिंगर था उसको जीरो कर दिए, उसके बाद थर्टी कर दिए, forty five degree, sixty degree, ninety degree, बस यही एंगल्स हमारे पास है, ठीक है। और इसी का हमको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो याद करना है, ठीक है। तो फर्स्ट फिंगर को हमने जीरो दे दिए और सेकंड फिंगर को हमने वन दे दिया और थर्ड जो फिंगर था उसको टू दे दिए और, अ, फोर्थ जो फिंगर था थ्री और फिफ्थ जो फिंगर है उसको फोर दे दिए। इस तरह से हमने नंबरिंग कर दी, इधर से नंबरिंग किधर किए, इधर से नंबरिंग कर दिए, ठीक है। अब यदि हम सेम चीज को नंबरिंग इधर से करें, अ, मतलब इधर से करें तो क्या होगा, इधर से करेंगे तो ये four three two one zero हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो बड़ी ध्यान से, अब देखो बड़ी ध्यान से हमको क्या करना है। अब हमको क्या करना है, जो, जो होगा ना, जैसे, जैसे साइन का वैल्यू निकालना है, साइन ए का वैल्यू निकालना है, तो दिस इज इक्वल टू हो जाएगा, दिस इज इक्वल टू हो जाएगा root under n upon root under n upon two, root under n upon two. अब इसका मतलब क्या है भैया, root under n by two, n जो होगा क्या होगा, एन होगा, एन इज इक्वल टू होगा जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, जो कि अभी हमने लिखे हैं जीरो, ये जो, जो हम ये ग्रीन कलर से लिखे हैं ये एन का वैल्यू है, ठीक है। तो एन का वैल्यू क्या है, जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, फोर है। मीन्स यदि आपको, यदि आपको साइन जीरो का वैल्यू निकालना है तो भैया इधर से हम चलेंगे साइन के लिए, इधर से हम चलेंगे साइन के लिए, ओके, और इधर से हम चलेंगे कॉस के लिए, क्योंकि साइन जैसे जिस तरह से साइन चलता है जस्ट उसका कॉस चलता है, ठीक है। तो इधर से हम चलेंगे कॉस के लिए, मतलब इधर से हम चलेंगे साइन के लिए और जस्ट उसका उल-, उल्टा चलेंगे हम कॉस के लिए, ओके, उस तो इधर से हम चलेंगे कॉस के लिए, ओके। तो, तो sine is equal to n upon root under n upon two होता है, ओके। अब देखते हैं हम एंगल्स कैसे निकालेंगे। तो जैसे साइन जीरो का वैल्यू निकालना है, साइन जीरो का वैल्यू निकालना है, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू निकालना है, तो एन का वैल्यू जीरो डिग्री के लिए क्या है, जीरो है, तो root under zero upon two ये हो गया जीरो, ओके। इसी तरह हमको साइन थर्टी का वैल्यू निकालना है, साइन थर्टी का वैल्यू क्या होगा, साइन थर्टी के लिए एन का वैल्यू क्या है, root under one upon two, n का वैल्यू क्या है साइन थर्टी के लिए वन है, तो root under one upon two, that means one का रूट क्या होगा, वन होगा और वन बाय टू हो गया। इसी तरह, इसी तरह यदि हमको साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू निकालना है तो क्या होगा, साइन फोर्टी फाइव डिग्री के लिए एन का वैल्यू क्या होता है, टू होता है, तो root under two upon two, root under two upon two को आप लिख सकते हो क्या, रूट अंडर टू, और टू को लिख सकते हो root under two into root two, लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। तो root two root two cancel हो गया, तो ये हो जाएगा वन बाय रूट टू, ठीक है।
इसी तरह हमको यदि साइन 60 का वैल्यू भैया पता करना है तो क्या होगा, साइन 60 के लिए एन का वैल्यू क्या होता है, साइन 60 के लिए एन का वैल्यू 3 होता है, तो साइन 60 के लिए एन का वैल्यू 3 होता है तो ये हो जाएगा root under three by two. Okay, इस तरह हमको साइन 90 का यदि वैल्यू निकालना है तो साइन 90 के लिए एन का वैल्यू कितना होता है भैया, 4 होता है, तो ये root under four upon two हो जाएगा, 4 का रूट कितना होता है, 2 होता है, और टू अपॉन टू ये हो जाएगा 1। इस तरह से भैया आप देख सकते हैं कि साइन का जीरो का जो वैल्यू जीरो आ गया, साइन 30 की वैल्यू वन बाई टू आ गया, sine forty five degree one by root two आ गया, साइन 60 की वैल्यू रूट थ्री बाई टू आ गया, साइन 90 की वैल्यू 1 आ गया। भैया ये सारा वैल्यू अभी जो हम फिल इसको किए थे सेम चीज़ तो आ रहा है भैया, सेम चीज़ आ रहा है ना। साइन जीरो की वैल्यू जीरो है, sine thirty one by two, sine forty five one by root two, sine sixty root three by two, sine ninety one, और सारा चीज़ सारा वैल्यू सेम चीज़ आया है जब हम इस ट्रिक की मदद से कर रहे हैं, ठीक है। मतलब ये ट्रिक क्या है, वैलिड है, आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, ठीक है। अब कॉस की बात हम करते हैं, ठीक है। अब हम कॉस की बात करते हैं। यदि हम कॉस की बात करें, कॉस की जब हम बात करें, जब हम कॉस की बात करें तो cos A is equal to क्या होगा, कॉस ए, कॉस मान लो जीरो डिग्री का वैल्यू निकालना है तो क्या होगा, कॉस जीरो के लिए, जीरो के लिए जस्ट इसका उल्टा चलेंगे तो ये हो जाएगा कॉस जीरो के लिए एन का वैल्यू इस केस में कॉस जीरो के लिए क्या हो जाएगा बताओ, क्या होगा, ये हो जाएगा एन की कॉस जीरो के लिए एन का वैल्यू ये हो जाएगा फोर फोर अपॉन टू, ठीक है, ये हो जाएगा एन के वैल्यू। कॉस जीरो के लिए ये हो जाएगा वैल्यू, ओके, जस्ट इसका उल्टा चलेंगे, ठीक है। तो कॉस, अ, मतलब ये कॉस जीरो के लिए एन के वैल्यू क्या हो गया, फोर हो गया, ठीक है। तो ये हो जाएगा root under four upon four, that means, uh, four upon four ने फोर अपॉन टू, तो ये हो जाएगा two upon two, that means ये वन आ गया, राइट। मीन्स, मीन्स ये हुआ कि जस्ट इसका, जस्ट इसका साइन का उल्टा चलेंगे, मीन्स ये एन का वैल्यू इधर से हो जाएगा कॉस के लिए, ये एन का वैल्यू इधर से हो जाएगा, इधर से हो जाएगा कॉस के लिए, ओके, इधर से एन का वैल्यू चलेगा कॉस के लिए, ओके। तो एन का वैल्यू फोर हो गया, एन का वैल्यू थ्री हो गया, एन का वैल्यू टू हो गया, और ये हो जाएगा कॉस के लिए जस्ट इसका उल्टा चलेगा तो कॉस जीरो के लिए जो वैल्यू हो जाएगा, कॉस जीरो के वैल्यू जीरो डिग्री के लिए फोर हो गया, थर्टी डिग्री, थर्टी डिग्री के लिए थ्री हो गया, और ये फोर्टी फाइव डिग्री के लिए टू होगा, और साइन, अ, मतलब सिक्सटी डिग्री के लिए वन होगा और नाइन्टी के लिए जीरो होगा। ये किसके लिए है, ये, ये है कॉस के लिए, राइट। तो आपको इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। तो कॉस जीरो के लिए एन के वैल्यू फोर है तो four upon two that means two upon two that is one. इसी तरह हम यदि कॉस, कॉस इसी तरह हम कॉस थर्टी का वैल्यू निकालें तो उस केस में भैया कितना है एन का वैल्यू, उस केस में भैया एन का जो वैल्यू है वो है थ्री, तो root under three upon two, तो root under three upon two ये कॉस थर्टी का वैल्यू हो जाएगा। इसी तरह यदि भैया आपको पता निक-, निकालना हो कॉस फोर्टी फाइव डिग्री के लिए तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा भैया, एन का वैल्यू हो जाएगा two root under two upon two, तो ये हो जाएगा वन बाय रूट टू।
ओके, इसी तरह भैया आपको यदि कॉस, कॉस 60 का वैल्यू निकालना है, कॉस 60 का वैल्यू कितना होगा भैया, एन का वैल्यू इस केस में क्या होगा, 1 होगा, one upon two, that means one by two हो जाएगा। इसी तरह भैया आपको यदि कॉस, कॉस किसका निकालना है, कॉस 90 डिग्री का वैल्यू निकालना है, तो कॉस 90 डिग्री का वैल्यू इस केस में एन कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, तो root under zero upon two that means ये 0 हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये देख रहे हैं कि जितना भी हमने यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकाले साइन और कॉस के लिए वो सारा मैच कर रहा है, ठीक है, सारा मैच कर रहा है, ठीक है। पहले साइन वाले को तो बता ही दिया कैसे मैच किया, कॉस की 0 का वैल्यू 1 होता है, sine thirty root three by two, sine forty five degree one by root two और sine sixty, sorry, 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 cos thirty का root three by two, cos forty five one by root two, cos sixty one by two, cos ninety का वैल्यू 0। तो इस तरह से आप साइन और कॉस का वैल्यू निकाल लिए और हैंड की मदद से, ठीक है। और यदि आपको भैया साइन और कॉस का वैल्यू पता चल गया तो आप टेन का वैल्यू तो आसानी से निकाल सकते हो ना। टेन का वैल्यू क्या होता है, साइन और कॉस का क्या होता है, रेशियो होता है। जब भैया साइन का वैल्यू पता चल गया, कॉस का वैल्यू चल गया, तो टेन का तो ऑब्वियस पता चल जाएगा। और ये तीन ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का पता चल गया तो बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो तो जस्ट उसका रेसिप्रोकल होता है। तो आप इस तरह से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक ratios को जो भी स्पेसिफिक एंगल्स के लिए उसको याद रख सकते हैं भैया। इस तरह से हमने म-, महत्वपूर्ण ट्रिक के बारे में आपको, आपको महत्वपूर्ण ट्रिक आपको बताया, ठीक है। तो इस ट्रिक को आप याद रख सकते हो, बहुत ही आसान ट्रिक है, ठीक है। और ये जो टेबल है, ये टेबल भी आपको तुरंत याद हो जाएगा, ज़्यादा ये नहीं है। जैसे जैसे हम क्वेश्चन करेंगे आपका जी उसी तरह आपको याद ही होना शुरू हो जाएगा। तो इसे नंबर ऑफ ज़्यादा क्वेश्चन करो। सबसे पहले तो इसको तुम एक, एक व्हाइट पेपर पे लिख लो, ठीक है। व्हाइट पेपर पे चार्ट बना के इसको लिख लो और दीवार पे चिपका दो, ठीक है। रोज सुबह शाम समझ लो कि दवा का खुराक है, खाना है, ठीक है। रोज सुबह शाम इसको देखो तो 3 दिन में याद हो जाएगा, ठीक है। कोई बड़ी बात नहीं है। आपको साइन का याद करना है, साइन का याद हो गया, जस्ट उसका कॉस उल्टा होता है, कॉस उल्टा करने उल्टा चलेंगे साइन का, फिर साइन का कॉस का पता चल गया, टेन का वैल्यू पता नहीं कर, ten sine, sine cos ten का पता चल गया, तो बाकी तो आराम से हम याद निकाल सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमने इस, अ, इस सेशन में ये समझ लिया कि हम कैसे, अ, trigonometric ratios को याद कर सकते हैं, राइट। तो इस सेशन को यहीं तक याद, अ, इस सेशन को यहीं तक रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। यदि आपको वीडियो यदि हेल्पफुल लगा हो तो ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें मेरे दोस्त, मेरे प्यारे भाइयों, और अपने दोस्तों के साथ शेयर तो ज़रूर कीजिए ताकि मेरा एनर्जी और मेरी टीम का एनर्जी बढ़ा रहे, ठीक है। और आप लोग के तत्पर रहे हर समस्या का समाधान के लिए। जो भी आपके पास डाउट होगा, क्वेश्चन होगा, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारा चीज़ प्रोवाइड किया जाएगा। पीडीएफ नोट से लेकर क्वेश्चन जो भी पूछना है सारा पूछ सकते हो, कोई इशू नहीं, ठीक है। तो इस सेशन को बस यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, bye bye, thank you, thank you very much.